हेलो एग्री कल्चरिस्ट एक वार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल एग्री डॉक्टर में इस वीडियो में एक वार फिर हम बताने वाले हैं आपको जवाहाल लाल नहरू क्रशिव स्विध्याले जवलपूर की ओर सियाई विक अपडेट के वारे के अंडर ग्रेश्वेट प्रोग्राम इंडर फिकल्टी ऑफ एग्री कल्चर एंग्री कल्चर इंजीनरिंग के लिए जनरल इंफोर्मेशन दी हैं और एनरी परफॉर्मा भी दिया हुआ है सबसे पहले हम बात करते हैं कि एनरी स्टुडेंट होते क्या हैं तो एनरी इंट्रेंस एक्जामनेशन कंड़क्ट किया जाता है उसके लिए कोई भी इंफोर्मेशन नहीं है पर अप्रॉक्सिमेटली आपका MPPAT इंट्रेंस एक्जामनेशन का नोटिफिकेशन जुलाई 15 के बाद आ सकता है तो सबसे पहले हम बात करते हैं जनरल इंफोर्मेशन के अगर आप NRI स्टुडेंट है और आप जनकीवी केंट्रेंस एक्जामनेशन के तुरू जनकीवी में एडविशन लेना चाहते हैं तो यह जनरल इंफोर्मेशन आपके लिए काफी वेनिफिशल होने वाली है जिससे सबसे पहले हम बात करते हैं अगर आप B.Sc. ऑनर्स अग एक्जामनेशन विद दा फॉल्विंग सब्जेक्ट इन आपका साइन्स ग्रॉप फिजिक्स चेमिस्ट्री इसके साथ कोई भी सब्जेक्ट जाहे वो मैथामेटिक्स हो वालोजी हो फोरेस्टी हो और अग्रिकल्चर ग्रॉप प्रोड़क्शन और होटिकल्चर जिसका भी डूरेशन 4 यर के लिए है और नंबर आप सीटी हाँ पर 6 NRI स्टुडेंट के रिजर्व हैं अगर आप बसी फॉरेस्टी मेडविशन लेना चाहते हैं तो इसका भी डूरेशन 4 यर का होगा यहाँ पर NRI स्टुडेंट के लिए 1 सीट रिजर्व है यहाँ पर आ अगर आप बी टेक अग्री कल्चर इंजीनरिंग मेडविशन लेना चाहते हैं तो आपका कोर्स का डूरेशन यहाँ पर ही 4 यर का होगा यहाँ पर NRI स्टुडेंट के लिए 4 सीट रिजर्व है आपका 12 होना चाहिए इसके साथ साथ आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ थामेटिक्स और इंग्लिस होना चाहिए जिसमें आपके एटलीस 45% माक्स हो अब हम बात करते हैं आपकी फी स्टुडेंट के बारे में अगर आप बी एस सी ओनर्स एक्री कल्चर होटी कल्चर फॉरेस्टी इंबी टेक अग्री कल्चर इंजीनरिंग किसी भी सबजेक्ट म आपकी फी सेम होगी जो कि एनरी स्टुडेंट के लिए 1665 युएस डॉलर पर एनम होगी जो कि डिमांड ड्राप्टी डिटी के द्वारा जैन की वी जलपर में पेवल होगी प्लस अधर कॉलेज फी भी होगी आपकी जो कि 30,650 रुपीज होगी फॉर होस्टलर के लिए ए अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो आप काउंसलिंग एंड फी का टिपोजीशन 30 जुन 2022 थरस्टे तक कर सकते हैं आपको नोटिफिकेशन में प्रोफॉर्मा दिया हुआ है जो कि एनरी सर्टिफिकेट है यहाँ पर आपको इस टाइप का सर्टिफिकेट निकलवाना है और इ जो कि all MPPATS print का एक बहुत important question होता है कि total number of seat कितनी है तो अगर आप RBSKV and JNKV दोनों की seat को compile करते हैं तो यहाँ पर आपकी 1150 something seats आती है जिसमें से अगर हम बात करते हैं कि JNKV के अंडर पर कितनी seat आती है तो JNKV के अंडर पर total 605 seats आती है जिसमें से BSC agriculture के लिए 390 है इस इसमेंसे 5% NRI student के है तो यानि 20 seats NRI student के है BSC Ronnors Horticulture में 120 seat जो कि 5% यानी 6 seats जो है वह NRI student के है BSC Honors Forest T मे 25 seat है जिसमेंसे 20% यानि 1 seat जो है वो NRI student के है B-Tech Agriculture Engineering clashictomyologist sugars जो इसमें से 4 NRI स्टुडेंट के लिए रिजर्व हैं आपको नोटिफिकेशन में एडवीशन और काउंसलिंग से रिलेड़ कुछ इंपोर्टेंट डेट्स दी हुई हैं जैसे आपका नोटिफिकेशन कब इसूड हुआ था 23 माई 2022 को आप अपने एप्लिकेशन का सम्मीशन ओनलाइन एप्लिकेशन फर्म की लास्टेट 20 जून 2022 मंडे तक कर सकते हैं अगर आप एडवीशन के लिए सेलेक्टेड होते हैं तो लेटर इंफर्म कर दिया जाएगा अगर फर्स्ट काउंसलिंग के बाद में सीट अन्फिल्ड रह जाती है तो सेकेंड एडवर्टाइसमेंट किया जाएगा जिसका नोटिस सेकेंड जुलाइ 2022 को किया जाएगा और उसके एप्लिकेशन के सम्मीशन की लास्टेट 20 जुला पे बनिफिशल रहिश्ट